26 जनवरी यानी कि भारतीय गणतंत्र दिवस। आखिर ये गणतंत्र है क्या? जनता का जनता के लिए जनता द्वारा चुना गया शासन ही गणतंत्र कहलाता है। लोकतंत्र या प्रजातंत्र इससे अलग है। लोकतंत्र वो शासन तंत्र होता है जहां वास्तव में सामान्य जनता या उसके बहुमत की इच्छा से शासन चलता है, और भारत स्वयं एक लोकतांत्रिक गणराज्य है। 15 अगस्त 1947 को भारत के आज़ाद हो जाने के बाद संविधान सभा की घोषणा हुई और इससे अपना कार्य 9 दिसंबर 1947 से आरंभ कर दिया। संविधान सभा के सदस्य भारत के राज्यों की सभाओं के निर्वाचित सदस्यों द्वारा चुने गए और इस भारतीय संविधान को लिखने वाली सभा में कुल 299 सदस्य थे, जिसमें जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, सरदार वल्लभ भाई पटेल, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद आदि इस सभा के प्रमुख सदस्य थे। इस संविधान सभा ने 26 नवंबर 1949 में अपना काम पूरा कर लिया और 26 जनवरी 1950 को यह संविधान लागू हुआ था। भारतीय संविधान को पूर्ण रूप से तैयार होने में कुल 2 वर्ष 11 माह और 18 दिन का समय लगा था। भारत का संविधान विश्व के किसी भी गणतांत्रिक देश का सबसे लंबा लिखित संविधान है। भारतीय संविधान की संरचना में उसकी प्रस्तावना 448 अनुच्छेदों से युक्त 25 भाग, 12 अनुसूचियां, 5 अनुलग्नक और 104 संशोधन शामिल हैं। अभी इस महान संविधान की प्रस्तावना को समझना ही हमारे लिए काफी होगा, जिसमें लिखा है, हम भारतीय भारत को एक संपूर्ण समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त कराने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित कराने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्पित होकर अपनी संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मर्पित करते हैं। जय लोकतंत्र, जय भारत।